Southern Peripheral Road, जिसे हम गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड के नाम से भी जानते हैं, उस पर 12 किलोमीटर स्ट्रेच के ऊपर six lane main carriageway, eight flyover, तीन मीटर के footpath, cycle track, green area, proper drainage system बनने का रास्ता अब साफ हो गया है। नमस्कार, मैं हूं Pradeep Mishra, the property Mishra show में आपका स्वागत है। यहां हम आपको प्रॉपर्टी और प्रॉपर्टी मार्केट की हकीकत बताते हैं। चलिए आज हम बताते हैं कि SPR रोड अब कैसा बनने वाला है। सबसे पहले क्या इसकी कॉस्ट है, क्या रीज़न था जिसके कारण अभी तक ये डिले रहा, कैसे इसको फंड किया जाना है, करंट स्टेटस क्या है इसका, क्या फीचर्स हैं इस project के और इस पे कौन-कौन से sectors ऐसे हैं जिन पे एक एडिशनल ड्यूटी इम्पोज की जा रही है वन परसेंट की, वो भी आपको बताएंगे। और कितने टाइम के लिए ये ड्यूरेशन है जिसके ऊपर आपको वन परसेंट एडिशनल ड्यूटी पे करनी पड़ेगी और GMDA किस क्लॉज के तहत इसे आपसे रिकवर कर सकता है और एक जो एडिशनल कॉस्ट आपको लगने वाली है उसके बारे में आम आदमी की क्या राय है वो भी आपको हम बताएंगे। चलिए सिलसिलेवार तरीके से शुरू करते हैं। सबसे पहले GMDA ने यहाँ पर one percent user charge in the form of duty जो कि प्रॉपर्टी ट्रांसफर के ऊपर है, उन sectors के ऊपर जो Southern Peripheral Road के ऊपर आ रहे हैं उसके ऊपर लगाने का प्लान किया है। देखिए GMDA जब ये ट्रांसफर के ऊपर सरचार्ज लगाता है, user charge लगाता है, तो यहाँ पर ये आपके ऊपर एक एडिशनल लोड पड़ता है, जो यहाँ के लोग रहने वाले हैं उन पे एक एडिशनल लोड पड़ता है। देखिए GMDA का ये स्टेज अभी प्रपोजल स्टेज पे है क्योंकि GMDA ने इस पे वर्किंग कर ली है। अब ये प्रपोजल जाने वाला है रेवेन्यू डिपार्टमेंट में। देखिए GMDA ने भी ये प्रपोजल जो बनाया है वो सीएम द्वारा इसको डिफरेंट मोड ऑफ फंडिंग के लिए अप्रूवल मिली है, उसके बाद GMDA ने प्रपोजल बनाया है। GMDA का ये प्रपोजल अब रेवेन्यू डिपार्टमेंट में जाएगा और रेवेन्यू डिपार्टमेंट अगर इसे फिजिबल मानता है तो ये आपकी जेब पर अब भारी पड़ सकता है, क्योंकि ये सीधा-सीधा आपकी पॉकेट का मामला है। इसीलिए हमने सोचा आपको इसको विस्तार से समझना ज़रूरी है। देखिए GMDA यहाँ पर जो प्रपोजल बना रहा है वो वन परसेंट user charge है जो कि आपको in the form of duty लगेगा, किस पे, प्रॉपर्टी ट्रांसफर के ऊपर, और वो सारे sectors इसके अंदर आएंगे जो SPR के पास में है। इसका सारा टेंडर प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, जो कि अब वो स्टेज आ गई है जिसे कि जो हाई पावर्ड committee है जिसे कि सीएम खुद देखते हैं, वो बहुत जल्दी अब इसका कॉन्ट्रैक्ट भी इशू कर सकते हैं। SPR पे जो अब तक आपने दिक्कतें सही है उसका उससे आपको निजात मिल सकता है, क्योंकि हाई पावर्ड committee ने ऑलरेडी इसके प्रोसेस को कंप्लीट कर लिया, टेंडर प्रोसेस को कंप्लीट कर लिया, अब बहुत जल्दी इसका कॉन्ट्रैक्ट भी जारी हो सकता है। अब समझते हैं इस पूरे project में कॉस्ट क्या आ रही है। देखिए कॉस्ट इसकी आठ सौ पैंतालीस करोड़ रुपए आ रही है, जो कि ये Ghata से लेकर Kherki Daula तक रोड है। Kherki Daula जो एन एच एट पर मिलता है आकर, उस पूरे स्ट्रेच को SPR कहा जाता है, जिसे गोल्फ कोर्स रोड के साथ लगे होने के कारण गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड भी कहा जाता है। और ये एक प्राइम एरिया माना जाता है क्योंकि गोल्फ कोर्स रोड अच्छे से डेवलप हो गई है, गुड़गांव के डेवलप्ड सेक्टर के साथ में है गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड, और उसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड में नया एरिया डेवलप हो रहा है। तो यहाँ नए डेवलपर्स, नई डेवलपमेंट काफ़ी सारा लेकर आए हैं। तो यहाँ पर बाइंग सेलिंग भी अच्छी हो रही है, डेवलपर्स भी नए प्रोजेक्ट ला रहे हैं। थोड़े दिनों पहले आपने देखा होगा डीएलएफ का प्रोजेक्ट भी आया जो अप्रॉक्सीमेटली सात करोड़ के आसपास के अपार्टमेंट थे, जो ग्यारह सौ सैंतीस अपार्टमेंट बहुत जल्दी भी सेल हो गए। तो ये उस रोड के ऊपर अच्छी सेलिंग इस टाइम देखने को मिल रही है और बायर्स इन्वेस्टर्स का भी इंटरेस्ट है क्योंकि रोड में डेवलपमेंट भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है। चलिए अब समझते हैं अब तक दिक्कत कहाँ आई, क्यों प्रोजेक्ट अभी तक नहीं बना। देखिए यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत है फंडिंग की। रोड तो आप देखते हैं golf course extension road, SPR road already बनी हुई है, लेकिन वो प्रॉपर डेवलप नहीं हो पाई। यहाँ फंडिंग सबसे बड़ा इशू रहा, क्योंकि फंडिंग प्रॉपर नहीं हो पाई थी तो प्लानिंग्स बहुत बार हुई, लेकिन वो ज़मीन पे हकीकत बन के नहीं आ पाई। तो अब वो डिले जो है वो होता हुआ कम दिख रहा है, क्योंकि अगर रेवेन्यू डिपार्टमेंट ओके कर देता है तो फंडिंग का एक बड़ा सोर्स वहां से जनरेट हो सकता है। चलिए अब बात करते हैं कि फंडिंग कैसे होने वाली है, क्योंकि ये 12 किलोमीटर का स्ट्रेच है, जैसा मैंने बताया कि इसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट 845 करोड़ रुपए है, तो कैसे इसकी फंडिंग होने वाली है। सबसे पहले तो वो आपकी जेब के ऊपर पड़ने वाला है, जो यूज़र फी है वो प्रॉपर्टी जितनी ट्रांसफर्स हैं उनके ऊपर, चूंकि SPR के साथ में करीब सैंतीस सेक्टर लग रहे हैं तो उन सभी पे वो चार्ज अप्लाई होने वाला है और उसकी एस्टिमेटेड इनकम समझी जा रही है, वहां से रिकवरी जो पॉसिबल है वो समझा जा रहा है कि सवा सौ करोड़ रुपए पर ईयर वहां से जनरेट हो सकता है। तीन साल में तीन सौ पचहत्तर, three hundred seventy five crore rupees expected है कि उससे जनरेट हो सकता है। ये GMDA के प्रपोजल में है। देखिए एग्जैक्ट रेवेन्यू डिपार्टमेंट समझता है कि वो कितना वहां से जनरेट हो सकता है, इसीलिए अब वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट में प्रपोजल गया है। लेकिन अभी GMDA का जो एस्टिमेट है वो कहता है सवा सौ करोड़ रुपए पर ईयर वहां से जनरेट हो सकता है। दूसरा सोर्स है ईडीसी आईडीसी, चूंकि गवर्नमेंट अप्रूवल देती है टाउन एंड कंट्री प्लानिंग, और बहुत सारी अप्रूवल्स आपको GMDA से भी मिलती है, तो यहाँ पर उनके पास ईडीसी आईडीसी का स्कोप रहता है। चेंज ऑफ लैंड यूज में जब डेवलपमेंट होती है तो वहां पर ईडीसी आईडीसी भी रिकवर की जाती है। EDC stands for external development charges और IDC stand for infrastructure development charges. तो ईडीसी आईडीसी भी गवर्नमेंट के पास है, वो भी इसके अंदर यूज हो सकता है। मतलब गवर्नमेंट कई तरीके से फंड्स को मोनेटाइज कर सकती है, उसमें कुछ ऑक्शंस भी हो सकती है, कहीं अलॉटमेंट्स भी हो सकती हैं। फिर government TOD, transit oriented development, चूंकि रोड बनती है तो वहाँ पर एडिशनल एफएआर दिया जाता है। जब एडिशनल एफएआर दिया जाता है तो लैंड कॉस्ट तो सेम रहती है, लेकिन डेवलपर टीओडी के लिए एक एडिशनल फीस अथॉरिटी को देता है, तब उसका एडिशनल एफएआर वहाँ मिल पाता है। फॉर एग्जांपल टीओडी पर 1.75 की एफएआर की जगह 3.5 की एफएआर मिलती है। जो 1.75 की एफएआर एडिशनल जब डेवलपर बाय करता है तो उसकी फीस अथॉरिटी को आती है। कहीं हद तक वो भी इसके अंदर यूज़ करने का प्लान है। फिर कुछ डेवलपर से भी फंड किया जा सकता है और गवर्नमेंट एजेंसी जब ऐसे बड़े रोड को बनाती है तो अक्सर बैंक लोन वगैरह भी लिया जाता है। तो ये कुछ सोर्स हैं जिससे इस रोड को फंड किया जा सकता है और इस तरह ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो सकता है। चलिए अब समझते हैं इसका करंट स्टेटस क्या है। देखिए, करंट स्टेटस ये है कि tendering प्रोसेस इस टाइम कंप्लीट हो चुका है और जो हाई पावर्ड कमेटी है जिसे खुद सीएम हैंडल कर रहे हैं वो बहुत जल्दी इसका कॉन्ट्रैक्ट जारी कर सकती है। चूँकि ये बहुत दिनों से डिले है इसीलिए ये हाई पावर्ड कमेटी के पास गया है और वो खुद इसे सीएम साहब इसे खुद मॉनिटर कर रहे हैं। तो अब इस रोड के बनने के चांसेस ज़्यादा हैं। अभी तक तो आप देखते हैं कि रोड है और जो पीक आवर्स हैं उसमें आपको जाम भी देखने को मिलता है और बहुत अच्छी रोड नहीं बनी हुई है। हाँ, ज़रूर वहाँ अच्छ-, अच्छे नए प्रोजेक्ट्स आए हैं, डेवलपर्स का काफ़ी इंटरेस्ट है उस एरिया में, होम बायर्स का इंटरेस्ट है, इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट है, लेकिन कनेक्टिविटी जो SPR golf course extension road की है वो अभी भी बहुत अच्छी नहीं बनी हुई है। तो इससे ज़रूर उस एरिया में रोड बनने से बहुत अच्छा फ़ायदा होने वाला है। अब बात करते हैं फीचर्स क्या क्या हैं प्रोजेक्ट के। देखिए, ये 12 किलोमीटर की स्ट्रेच है जिसके ऊपर ये पूरा डेवलपमेंट होनी है। 12 किलोमीटर की स्ट्रेच के ऊपर 6 लेन तो मेन कैरेजवे है और 8 flyovers यहाँ बनने वाले हैं। जी हाँ, 8 flyovers बनने वाले हैं क्योंकि ट्रैफिक कंजेशन बहुत बड़ा इशू यहाँ देखा जा रहा है, इसीलिए 8 फ्लाईओवर बनने हैं। यहाँ पे 3 मीटर की साथ में साइकिल ट्रैक है, प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम जिससे कि वाटर लॉगिंग की समस्या ना आए और ग्रीन एरिया को भी साथ में डेवलप किया जाना है। तो ये इस पूरी स्ट्रेच को एकदम एक नयापन देने की कोशिश है जिससे अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो पाए और यहाँ के रहने वाले लोगों को सुविधाएं भी बढ़ पाए। अब बात करते हैं कहाँ कहाँ पर ये ड्यूटी इम्पोज होने वाली है, user charge कौन कौन से सेक्टर्स हैं जिनके ऊपर ये लगने वाला है। ये सारे sectors SPR के ऊपर हैं। SPR के ऊपर sector 55 से 80 जो कि जिसके अंदर साथ में इंक्लूड किया जा रहा है 48, 49, 50 जो कि गुड़गांव मानेसर अर्बन कॉम्प्लेक्स जो प्लान है GMUC 2031 का मास्टर प्लान, उस हिसाब से सेक्टर 55 से सेक्टर 80 के बीच में और साथ में sector 48, 49 और 50 को भी इंक्लूड किया गया है। मास्टर प्लान गुड़गांव का वो होता है जिसके ऊपर गवर्नमेंट प्लान करती है कि कैसे उसे उस एरिया को डेवलप करना है, जिसमें डिफरेंट सेक्टर्स होते हैं, रेजिडेंशियल, कमर्शियल, और आपका गवर्नमेंट पूरे बेसिकली पूरे एरिया को प्लान करती है कि इसमें गवर्नमेंट एरिया, जो पब्लिक यूटिलिटीज़ को मुझे कितना एरिया देना है, या माउंटेन एरिया कितना है, एग्रीकल्चर एरिया कितना है, ग्रीन एरिया कितना है, इन सब चीज़ों की प्लानिंग जो होती है उसे मास्टर प्लान कहा जाता है। और मास्टर प्लान के हिसाब से किन किन सेक्टर्स के ऊपर ये ड्यूटी इम्पोज होने वाली है वो मैं आपको इसमें बताया मैंने आपको। चलिए अब बात करते हैं कि क्या ड्यूरेशन है जिसके ऊपर ये ड्यूटी इम्पोज होने वाली है ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी के ऊपर। देखिए तीन साल इसका एस्टिमेटेड टाइम है जिसमें सवा सौ करोड़ रुपए जैसे मैंने बताया पर ईयर यहाँ एक्सपेक्टेशन है, तो तीन साल की एक्सपेक्टेशन है, तो सवा सौ इंटू तीन करते हैं तो तीन सौ पचहत्तर करोड़ रुपए एस्टिमेटेड है कि यहाँ से रिकवरी हो सकती है। अब आप कहेंगे कि 845 करोड़ का प्रोजेक्ट है और 375 की रिकवरी हो रही है, तो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि और क्या-क्या सोर्सेज हैं जहां से इसकी फंडिंग की जानी है। तो वैसे भी गवर्नमेंट जब प्रोजेक्ट इनिशिएट करती है तो पूरा का पूरा प्लान पहले नहीं बनता है, पहले इनिशियल प्लान होता है, उसके बाद और रिकवरीज कहाँ-कहाँ से होती है वो सोर्स जुटाए जाते हैं। तो अगर ये पास हो जाता है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट द्वारा क्लैरिटी आ जाती है, और जो कि इसमें 99.9% चांस है कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट की तरफ से भी कहीं ऑब्जेक्शन आती नहीं दिख रही है, तो बहुत जल्दी इसका कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड हो सकता है और ये काम भी जल्दी शुरू हो सकता है और इस एरिया में रहने वाले लोगों की ये ज़िंदगी पे बहुत अच्छा खासा इम्पैक्ट भी डाल सकता है। चलिए अब समझते हैं कि GMDA किस रूल के अंदर आपसे चार्ज कर सकता है। जी हाँ, एज पर सेक्शन 43 और जी ऑफ GMDA एक्ट, अगर कोई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रही है तो वहाँ के यूज़र से पार्टली या होलली उस चार्ज को रिकवर किया जा सकता है। उसी तहत GMDA आपसे ये चार्ज रिकवर करने जा रहा है। चलिए अब समझते हैं आम आदमी क्या सोचता है, वहाँ के रहने वाले क्या सोचते हैं, क्योंकि जब ये डेवलपमेंट सामने आई तो मैंने वहाँ के बहुत सारे लोगों से बातचीत की, तो जो लोगों का ओपिनियन था वो ये था कि हम चूंकि अप्रूव्ड प्रॉपर्टी बाय कर रहे हैं, अप्रूव्ड सेक्टर में बाय कर रहे हैं, तो यहाँ हमने infrastructure development charges IDC already दिया हुआ है, ईडीसी तो दिया ही है एक्सटर्नल डेवलपमेंट चार्जेस, लेकिन साथ में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट चार्जेस भी हमने पे किए हुए हैं। गवर्नमेंट को उस फंड को यूटिलाइज करना चाहिए और उसी को, उसी से ये इतना, इतना बड़ा डेवलपमेंट पॉसिबल है। लेकिन यहाँ पे चूंकि ये अमाउंट सफिशिएंट नहीं दिख रहा, इसीलिए गवर्नमेंट और भी सोर्सेज यहाँ पे तराश रही है कि कैसे कैसे हम और सोर्सेज से भी इस फंड को जनरेट करें, क्योंकि इसको चौड़ा करने का काम बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ बहुत सारे लोग ऐसे बस चुके हैं जहाँ पर बरसात के टाइम पे तो आप वाटर लॉगिंग देखते हैं और पीक आवर्स में यहाँ जाम की समस्या शुरू हो चुकी है। चार्जेस गवर्नमेंट को खुद पे करने का है, लेकिन गवर्नमेंट चूंकि वो नहीं कर पा रही है, इसीलिए सोर्सिंग के कुछ नए तरीके उन्होंने ढूंढे हैं। उम्मीद है आपको मेरा शो पसंद आया होगा। अगर शो पसंद आया तो ज़रूर आप इसे लाइक और कमेंट कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा और किस टाइप के ऐसे वीडियोस आप देखना चाहेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम आपको प्रॉपर्टी और प्रॉपर्टी मार्केट की हकीकत बताते हैं। नमस्कार।